Hello friends, my YouTube channel Farmer Tips में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको apple में जो summer pruning होती है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर आपके भी apple का बगीचा है तो आपको यह वीडियो जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि apple में जो summer pruning होती है वह बहुत ही ज़रूरी होती है। और summer pruning करने का सही टाइम क्या होता है और इसे किस महीने में करें, और summer pruning जो होती है वह करनी चाहिए या नहीं, और अगर करनी चाहिए तो उसके क्या बेनिफिट्स हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा चार साल का पौधा है और ये जो पौधा है सीडलिंग पे है, और मैं आज आपको बताऊंगा कि इसमें आप जो summer pruning है वो कैसे करें और ये किस महीने में करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले summer pruning की बात करते हैं, ये किस महीने में करनी चाहिए। तो यह मई महीने में करनी चाहिए या जून में, आ, मई लास्ट और जून में यह करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप इससे पहले करेंगे तो इससे पहले क्या होगा कि जो आपने टहनी काटी, मान लो जैसे मेरे यहाँ इस पौधे में ये वाली टहनी है, अगर मैं इसको जून से पहले काटता, मई से पहले काटता, अगर मैं जैसे मान लो यहाँ से इसको, इस टहनी को मैंने रिमूव कर लिया है, तो अगर यह मई से पहले यहाँ, यहाँ से जैसे मान लो काटती तो इस पर फिर टहनी आ जाएगी, इसलिए इसको थोड़ा लेट करें। तो अगर आपको भी प्रूनिंग करनी आती है दोस्तों, तो आपको पता होगा कि जो एक्स्ट्रा टहनी है या एक्स्ट्रा ग्रोथ है उसको हम परे रिमूव कर देते हैं, यानी कि हम उसको कैंची से काट देते हैं। आ, पहले के समय में तो ऐसा नहीं होता था क्योंकि इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, लेकिन अब यह प्रूनिंग बहुत सारे लोग, बहुत सारे मेरे बागवान साथी करते हैं। तो अगर आपको प्रूनिंग करनी आती है तो आपको पता होगा जो एक्स्ट्रा टहनी कौन सी है। जैसे आपने आगे जनवरी में प्रूनिंग करनी है तो वो एक्स्ट्रा टहनी आपने ऐसे भी काट देनी है। इसलिए अगर आप इसको अभी टहनी को काटते हैं तो जो आपकी सही टहनी है, जैसे मान लो ये वाली आपकी सही टहनी है और ये गलत टहनी है, तो अगर आपको गलत टहनी, अगर मान लो जैसे यहाँ से मैंने गलत टहनी काट दी है, तो ये जो सारी ग्रोथ है, इस टहनी की सारी ग्रोथ है वो मैन टहनी में चली जाएगी। मैन टहनी में आपकी जो टहनी है वो बिल्कुल मजबूत हो जाएगी। और जब तक आपने जनवरी में प्रूनिंग करनी है तब तक आपकी टहनी बहुत मोटी हो जाएगी। जैसे मान लो ये टहनी भी है, आपको यहाँ दो टहनियाँ दिखाई दे रही होगी, ये वाली गलत टहनी है क्योंकि अंदर वाली टहनी हम ऐसे भी काटते हैं, तो इस वाली टहनी को हम यहाँ से कैंची से काट देंगे। तो फ्रेंड्स, इसे कहते हैं summer pruning, यानी कि एक्स्ट्रा जो हमारी पौधे में टहनी है उसको काटना। अब यहाँ आपको दो टहनी फिर दिखाई दे रही है, तो आपको यहाँ पर ये बाहर वाली टहनी यह काट देनी है। आ, ये मैंने रिमूव कर ली है। तो इसके साथ ही एक नीचे जो टहनी है ये भी बिल्कुल गलत टहनी है, तो इसको भी आपने कैंची से रिमूव कर देना है। तो फ्रेंड्स, इसे कहते हैं summer pruning. अब अगर आप अंदर की साइड देखिए तो बाहर की साइड होगी, अगर आप अंदर की साइड देखें तो अंदर की साइड में भी बहुत सारी गलत टहनियाँ, ये देखिए यहाँ से हमने पिछले साल जनवरी में जो अभी टहनियाँ थी वो काट दी थी, गलत टहनी टहनी थी, तो यहाँ फिर टहनियाँ आती हैं।
तो इसको हमने रिमूव कर देना है क्योंकि यह बेकार टहनियाँ हैं और अगर आपकी जो ग्रोथ है वो बेकार टहनियों में जाएगी तो आपका पौधा थोड़ा लूज़ हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको यह टहनी दिखाई दे रही है, यह भी एक्स्ट्रा टहनी है, तो इसको हमने सारी टहनियों को हटा देना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपको apple से संबंधित ऐसी ही वीडियो की जानकारी आगे भी बताऊंगा। और आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा तीन साल का जो रेड चिप का पौधा है उसके बारे में कुछ जानकारियाँ दूंगा। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।